हेलो फ्रेंड्स, आपका दोबारा बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Mission Naukari में। फ्रेंड्स, एंशिएंट हिस्ट्री की हमारी सीरीज चल रही है दोस्तों। पार्ट वन मेरा पहले से पहले आ चुका था, ये मेरा पार्ट टू है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों Harappan Civilization. फ्रेंड्स, बहुत लोग का मेरे पास फ़ोन भी आ रहा है और बहुत तो मेल कर रहे हैं कि सर pdf मिल रही है कि नहीं मिल रही है। दोस्तों pdf मिल रही है, बस थोड़ा वक्त लग रहा है क्योंकि टीम पूरी है नहीं फुल, थोड़ा वक्त लग रहा है pdf देने में, लेकिन pdf सबको मिल रही है। ओके फ्रेंड्स, तो जो भी लोग pdf पाना चाहते हैं वो आराम से रिक्वेस्ट करते हैं, सबको pdf अभी भी मिल रही है और ये pdf तब तक मिलते रहेगी जब तक आपका जो है पूरा एग्जाम नहीं हो आता। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों पार्ट टू Harappan Civilization. तो फ्रेंड्स, हमारा प्री हिस्ट्री हो चुका था और ये सेकंड टॉपिक है जिसमें हम पढ़ेंगे Harappan Civilization. दोस्तों ये एंशिएंट हिस्ट्री में ऐसे ही पढ़ा रहा हूँ कि आरआरबी के अलावा और भी जितने भी एग्जामिनेशन हैं वो भी आपके आराम से इससे क्लियर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स बात करते हैं चालकोलिथिक पीरियड। चालकोलिथिक पीरियड क्या होता है? मैंने आपको बताया था कि प्री हिस्टोरिकल पीरियड को ओल्ड स्टोन एज भी कहते हैं क्योंकि उस समय जो टूल्स यूज हुआ करते थे वो स्टोन के थे, पत्थरों के थे। कॉपर जो है वो सबसे पहला मेटल है जिसका इस्तेमाल ह्यूमंस ने टूल्स बनाने के लिए किया। ओके फ्रेंड्स, और साथ साथ ब्रॉन्ज का भी किया। तो वो पीरियड जिसमें ह्यूमंस कॉपर का यूज़ करने लगे उसे हम कहते हैं चालकोलिथिक पीरियड। वो पीरियड जिसमें ह्यूमंस कॉपर का यूज़ करने लगे उसमें हम, उसको हम बोलते हैं चालकोलिथिक पीरियड। जो Harappan Civilization है वो चालकोलिथिक पीरियड का ही एक बहुत बड़ा सिविलाइजेशन है। इसका मतलब हड़प्पन में लोग कॉपर का इस्तेमाल करते होंगे। तो आप कुछ बेसिक फैक्ट जानते हैं Harappan Civilization के बारे में। दोस्तों इसकी डिस्कवरी जो हुई थी वो 1920 से 22 के बीच में हुई थी, जब दो इंपॉर्टेंट साइट्स जिसका नाम था एक हड़प्पा और एक मोहनजोदड़ो, सबसे पहले यही दो साइट थी जिसको खोजा गया। उनमें सबसे पहले थी दोस्तों हड़प्पा, जो कि रावी नदी के किनारे खोजी गई थी, जिसको खोजा था दयाराम साहनी ने। ओके फ्रेंड्स, और मोहनजोदाड़ो जो कि इंदस रिवर के नदी, इंदस नदी के किनारे थी, जिसको, जिसको खोजा था आर डी बनर्जी ने। तो सबसे दो इंपॉर्टेंट साइट थी हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो। फ्रेंड्स, हड़प्पा सभ्यता को, सिविलाइजेशन को हम लोग Indus Valley Civilization भी कहते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि ज़्यादातर जो साइट्स हैं वो इंदस नदी और उसकी ट्रिब्यूटरीज के बगल हैं, इसी वजह से इसको Indus Valley Civilization भी कहते हैं। फ्रेंड्स बात करते हैं हम लोग तो हड़प्पन जो सिविलाइजेशन था दोस्तों वो पहला अर्बन कल्चर इंडिया का है। मतलब अगर देखा जाए तो अर्बन सभ्यता यहाँ पर इस्टेब्लिश हुई।
और इस सिविलाइजेशन में हम देखेंगे कि सिटीज़ भी हैं जो कि प्लान सिटीज़ हैं, बहुत अच्छी तरह से बनाई गई हैं। यहाँ पर ट्रेड भी हो रहा है, यहाँ पर टैक्सेशन का भी सिस्टम है, यहाँ पे आर्ट एंड क्राफ्ट का भी सिस्टम है और दोस्तों यहाँ पर स्क्रिप्ट भी आ चुकी है, मतलब लिखावट, जो कि अभी शायद प्री हिस्टोरिकल पीरियड में नहीं थी और इसमें लोग लिखने लगे हैं। लेकिन वो बात ज़रूरी है बताना कि Harappan Civilization में जो लिखावट थी, स्क्रिप्ट थी, वो लिखा तो गया है लेकिन उसको हम अभी तक समझ नहीं पाए हैं। वो भी आगे आएगा, परेशान मत होइए आप लोग। देखिए दोस्तों, जो हड़प्पन की जो सिविलाइजेशन है वो मेसोपोटामिया और इजिप्ट की जो सिविलाइजेशन है उसी की कंटेम्प्रोरी है। मतलब जिस समय मेसोपोटामिया और इजिप्ट की सिविलाइजेशन थी उसी समय हमारे यहाँ Harappan Civilization भी थी, हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में दोस्तों पाकिस्तान भी आता है, अफगानिस्तान भी आता है, ध्यान रखिएगा। तो जो Harappan Civilization है ज़्यादातर जो है ये इंडिया का जो पंजाब वाला रीजन है, राजस्थान है, पाकिस्तान है, ये रीजन में जो है हड़प्पा सिविलाइजेशन जो है मिला है। फ्रेंड्स, जो हड़प्पा सिविलाइजेशन है वो स्टार्ट हो गया था लेट न्यूलिथिक पीरियड से। मैं बताया था आपको कि जो न्यूलिथिक कल्चर है उसमें दोस्तों आ, हमने ह्यूमंस ने एग्रीकल्चर करना सीख गए। तो जैसे जैसे दोस्तों एग्रीकल्चर करना हम लोग सीख गए तो पहले क्या था कि ह्यूमंस नोमैडिक लाइफ जिया करते थे, मतलब कि शिकार की खोज में एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे। लेकिन जब हमने विलेज, जब हमने एग्रीकल्चर, जब हमने कृषि की खोज कर ली, एग्रीकल्चर करना जान गए, कृषि करना जान गए, तो हम एक स्थान पर रुकने लगे। और जब हम रुकने लगे तो धीरे धीरे क्या हुआ, हम ढेर सारे जब रुकने लगे तो उससे क्या होने लगा कि एक गांव बनने लगा। और जब कई गांव आपस में मिलने लगे दोस्तों और हम डेवलप होते गए, कृषि और होती गई, हमने ट्रेड सीख लिया, हमने बनाना सीख लिया और भी कई चीज़ें सीख ली, तो इससे कारण क्या है, हम धीरे धीरे शहरीकरण की तरफ मूव करने लगे। तो Harappan Civilization उसी का एग्जाम्पल है कि हम शहरीकरण की स्थिति में आ चुके हैं। दोस्तों हड़प्पा से पहले लोग स्मॉल ग्रुप्स में रहा करते थे और जो हड़प्पा का जो सिविलाइजेशन है वो कहाँ कहाँ फैला हुआ है, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, वेस्टर्न यूपी, पाकिस्तान और पार्ट्स ऑफ अफगानिस्तान। दोस्तों जो Harappan Civilization है इसको तीन फेज में बांटा जाता है। एक है early phase, early Harappa phase, जिसको हम पैंतीस सौ बीसी से छब्बीस सौ बीसी के फेज में जाते हैं, <coughs> जिसमें बेसिकली क्या है कि हड़प्पा जो कल्चर है वो जो है वो डेवलप हो रहा था। उसके बाद आता है मैच्योर हड़प्पन फेज जो छब्बीस सौ बीसी से उन्नीस सौ बीसी है, और जिसमें हड़प्पन फेज डिक्लाइन दोस्तों होने लगा वो था उन्नीस सौ बीसी से चौदह सौ बीसी। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स, जैसे कि बात करते हैं सबसे पहले हड़प्पा साइट्स। दोस्तों जो इंपॉर्टेंट जो कल्चर है, जैसे ग्रेट बाथ है, ग्रेनरीज है, डॉकयार्ड है, वो सब हम जो सैलिएंट फीचर है उसमें आगे बताएंगे। अभी जस्ट बात करते हैं कौन सी साइट है और कहाँ स्थित है। हड़प्पा साइट दोस्तों ये सबसे पहले डिस्कवर साइट बता चुका था मैंने, इसको उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी ने खोजा था और ये रावी नदी किनारे दोस्तों मिली थी, जो कि पंजाब में है, पाकिस्तान, पाकिस्तान का जो पंजाब है वहाँ पे ये है। ओके फ्रेंड्स, ये साइट केवल एक ऐसी साइट थी जहाँ पे एविडेंस ऑफ कॉफिन ब्यूरियल पाया गया था। मतलब दोस्तों यहाँ पे जो लोग दफनाए गए थे वो बक्से में दफनाए गए थे। किसमें दफनाए गए थे? बक्से में दफनाए गए थे। ये, ये जो है सबसे पहला यहाँ पे हड़प्पा साइट में पाया गया था।
उसके बाद बात करते हैं दोस्तों मोहनजोदाड़ो की। मोहनजोदाड़ो दोस्तों इसको खोजा था आर डी बनर्जी ने 1922 में, और ये भी दोस्तों पाकिस्तान के सिंध रीजन में स्थित है, इंदस नदी के किनारे। ओके फ्रेंड्स, मंडा साइट दोस्तों जम्मू कश्मीर में है, जो कि हड़प्पा की सबसे नॉर्दर्न मोस्ट साइट है। चन्हुदारो ये दोस्तों साइट ये भी सिंध पाकिस्तान में है, ध्यान रखिएगा। लोथल, धोलावीरा और मलवन दोस्तों ये कहाँ पे है? गुजरात में है। कहाँ पे है फ्रेंड्स? गुजरात में है। कालीबंगा दोस्तों ये है हनुमान डिस्ट्रिक्ट जो राजस्थान में वहाँ पे स्थित है। और ये इस कालीबंगा साइट को जो डिस्कवर किया दोस्तों वो ल्यूगी प्यू टेसिटोरी, ये इटालियन थे, इन्होंने खोजा था। और बाद में और दोस्तों इसको जो है जो खुदाई की वो की थी एक घोष ने। ओके फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, थोड़ा सा और क्लियर कर लीजिए। मंडा साइट जम्मू कश्मीर में है और चन्हुदारो ये सिंध पाकिस्तान में है। और ये केवल एक ऐसी साइट है Harappan Civilization की जहाँ पे फोर्टिफाइड सिटाडल पाया गया है। दोस्तों अभी आप रुक जाइए, अभी अब आपको सब बताएंगे कि सिटाडल वगैरह क्या था। सिटाडल बेसिकली दोस्तों क्या था कि अभी जब आगे आएगा कि टाउन प्लानिंग का एक हिस्सा था जिसमें बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें हुआ करती थी और बेसिकली जो, अ, सरकारी को सरकारी जो बिल्डिंग हुआ करती थी वो इसी जगह होती थी। ओके फ्रेंड्स, तो क्या था सिटाडल के चारों ओर दोस्तों फोर्टिफिकेशन था, मतलब कि उसके चारों ओर किलेबंदी की गई थी। वो जो फोर्टिफाइड सिटाडल पाया गया है वो केवल चन्हुदारो में पाया गया है, सिंध पाकिस्तान है, बाकी में फोर्टिफाइड सिटाडल नहीं पाया गया है। लोथल दोस्तों ये अहमदाबाद गुजरात में है, ये साइट पाई गई है। धोलावीरा जो है गुजरात के रन ऑफ कच्छ में पाई गई है। जो धोलावीरा दोस्तों इसको आर एस बिष्ट ने डिस्कवर किया था और मलवन जो है वो गुजरात में है। दोस्तों ये जो वाली साइट स्लाइड थी इसे मैं थोड़ा सा और एक्सपेंड कर दिया, लोथल, धोलावीरा और मलवन को थोड़ा सा एक्सपेंड कर दिया है। ओके फ्रेंड, लोथल अहमदाबाद में, धोलावीरा रन ऑफ कच्छ में और मलवन जो है ये भी गुजरात में है। कालीबंगा मैंने आपको बताया था, कालीबंगा कहाँ है? राजस्थान के हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है। ओके फ्रेंड, उसके बाद आता है सुक्ता, सुक्ता गैंडोर। ये दोस्तों ये बेसिकली ईरान और पाकिस्तान बॉर्डर का, ईरान और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है वहाँ पे ये साइट है। ये मकरन कोश वहाँ पड़ता है, वहाँ पे ये साइट पाई जाती है और ये Harappan Civilization की सबसे वेस्टर्न मोस्ट साइट में आती है। उसके बाद बात करते हैं कोट डिजी। कोट डिजी देखा है दोस्तों तो ये प्री हड़प्पन साइट है, मतलब हड़प्पा का जो अर्ली फेज था पैंतीस सौ बीसी से छब्बीस सौ बीसी, उस, उस समय की साइट ये है दोस्तों, जो कि इंदस नदी किनारे पाई जाती है। रोपड़ साइट ये भी प्री हड़प्पन साइट है जो कि पंजाब में स्थित है और इसको डिस्कवर किया था वाई डी शर्मा ने। क्वेश्चन पूछा जाए प्री हड़प्पन साइट कौन सी है, तो ध्यान रखिएगा रोपड़ और कोटडिजी। शौर्तुघाई ये दोस्तों साइट अफगानिस्तान में है। ओके फ्रेंड्स, बनावली और राखीगढ़ी साइट जो है दोस्तों ये हरियाणा में है। राखीगढ़ी साइट देखा जाए तो सबसे लार्जेस्ट साइट मानी जाती है Harappan Civilization की, लिख लीजिएगा आप लोग, मतलब सबसे बड़ी एरिया वाइज सबसे बड़ी जो साइट मानी जाती है वो Harappan Civilization की राखीगढ़ी मानी जाती है। दैमाबाद दोस्तों ये साइट भी Harappan Civilization की है जो कि महाराष्ट्र में है और ये Harappan Civilization की सबसे साउदर्न मोस्ट साइट मानी जाती है। आलमगीरपुर दोस्तों ये साइट यूपी में है, यूपी के जो मेरठ वाला इलाका है मेरठ, वहाँ पे ये साइट पाई जाती है और ये Harappan Civilization की सबसे ईस्टर्न मोस्ट साइट है।
उसके बाद दोस्तों आता है सुरकाटोडाडा। ये साइट दोस्तों ये गुजरात के भुज एरिया में पाई जाती है। और सबसे पहली बात जो हॉर मतलब घोड़ों की जो हड्डियों का जो रिमेन्स है वो यहीं पर पाया गया है। ओके फ्रेंड्स, ये सुरकाटोडा साइट में पाया गया है। और कुछ साइड देख लीजिए, रंगपुर साइड दोस्तों ये अहमदाबाद गुजरात में है। भागा ट्राउ दोस्तों ये भरूच डिस्ट्रिक्ट राजस्थान गुजरात में है। और ये मिथथल ये भिवानी डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट है दोस्तों Harappan Civilization की। अब दोस्तों बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स Harappan Civilization के। सबसे इंपॉर्टेंट फीचर इसका जो है वो है टाउन प्लानिंग। यहाँ की जो टाउन की जो प्लानिंग थी बहुत अच्छी थी। टाउन प्लानिंग को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया था, एक वेस्टर्न साइड और एक ईस्टर्न साइड। वेस्टर्न साइड जो था उसका नाम था सिटाडल, जो कि थोड़ा हायर लेवल पे था, और ईस्टर्न साइड जो था वो थोड़ा लोअर लेवल पे था। ओके फ्रेंड्स, जो सिटाडल था वो वहाँ पे जो देखा गया जो बिल्डिंग्स हैं, स्ट्रक्चर्स हैं, वो बड़े बड़े हैं। तो ये माना गया कि वहाँ पे जो स्ट्रक्चर यूज, जहाँ सिटाडल में कौन क्या काम होते थे, जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क थे। जैसे मान लो कोई विभाग का मुख्यालय है तो सिंपल सी बात है वो बड़ा ही होगा। तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर था या रिचुअल सेंटर था वो सिटाडल में हुआ करता था, और जो रेसिडेंशियल बिल्डिंग थी, जो लोग रहते थे वो ईस्टर्न साइड रहा करते थे। ओके फ्रेंड्स, और जो रेसिडेंशियल बिल्डिंग है यहाँ पे देखा गया कि कुछ बड़े हाउस भी हैं और छोटे हाउस भी हैं। इसका मतलब हड़प्पा में गरीब लोग भी थे और अमीर लोग भी थे। जो बड़े हाउस थे दोस्तों वो पके हुए ईंट के बना बने हुए थे, उसमें कई रूम थे और, और, और किचन, उसमें किचन भी था। ध्यान रखिए कि जो बड़े हाउस थे उसमें किचन भी देखा गया था। और चारों ओर स्क्वायर कोर्टयार्ड था, मतलब घर है, चारों ओर उसके रास्ते भी थे ताकि वहाँ पर बाग बगीचा बाग बगीचा हो सके। और जो लोअर जो छोटे हाउस थे उसमें केवल एक ही सिंगल रूम हुआ करता था। तो इसका मतलब उसमें पुअर भी थे और रिच पर्सन भी थे। दोस्तों हड़प्पा की जो ड्रेनेज सिस्टम है, मतलब वहाँ पे जो नालियों का जो निकासी सिस्टम है वो भी बहुत अच्छा फीचर माना जाता है वहाँ के टाउन प्लानिंग का। ये दोस्तों ये है वहाँ का टाउन प्लानिंग का स्ट्रक्चर। आप दोस्तों बात करते हैं कुछ जो Harappan Civilization में जो इंपॉर्टेंट चीज़ पाई गई है, जैसे ग्रेट बाथ। दोस्तों ये मोहनजोदाड़ो में पाई गई है। क्या है? ग्रेट बाथ। क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, ग्रेट बाथ कहाँ पाई गई है? मोहनजोदाड़ो में। देखिए दोस्तों ये जो यहाँ पे जो ये ग्रेट बाथ था जहाँ पे लोग नहाते थे, उसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर थे कि देखिए यहाँ पर सीढ़ियाँ लगी थी, नॉर्थ साउथ में यहाँ पे आने के लिए सीढ़ियाँ लगी थी इसके ऊपर आने के लिए। पहली बात तो स्टेयर्स लगी थी। ओके फ्रेंड्स, और इसके इसकी इस तरफ कई रूम भी थे ताकि लोग अपना कपड़े चेंज कर सकें। और यहाँ पे दोस्तों ये आ, आ, क्या कह सकते हैं, कुआँ था, उस कुएँ से यहाँ से पानी उस आता था और जो इसका पानी होता था वो उसके लिए निकासी भी आराम से बनी हुई थी जो नहाएंगे। और जो जो दोस्तों जैसे आजकल के बाथरूम में होता नहीं कि टाइल्स पड़ी हो या फिर आराम से सीमेंट का घोल होता है ताकि पानी आराम से सरक सके, उसमें भी इस जो है वो घोल इस्तेमाल होता था ताकि जो है पानी जो है वो मट्टी में सीप ना करे, वो आराम से बह जाए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर थे दोस्तों ग्रेट बाथ के, जो कि मोहनजोदाड़ो में था। यहाँ पे रूम था, यहाँ पे सीढ़ियाँ थीं, यहाँ पे पानी का टैंक था जहाँ से पानी यहाँ पे आता था और ये लोग यहाँ पर नहाते थे। दोस्तों कई स्कॉलर्स मानते हैं कि यहाँ पे जो ना बेसिकली जो बाथिंग होती थी वो रिचुअल बात था, मतलब कि समझे धार्मिक कोई बात होता था तो वहाँ वो लोग यहाँ नहाते थे, क्योंकि जो नॉर्मल बात था वो अपने घर में नहाएंगे, जो, जो रिचुअल बात होते थे वो ग्रेट बाथ में हुआ करते थे। ओके फ्रेंड्स, और बात करते हैं डॉकयार्ड। दोस्तों डॉकयार्ड ये पाया गया है लोथल में। लोथल में दोस्तों डॉकयार्ड पाया गया है, जो कि लोथल उस समय का इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर था। एक्चुअली मैं बताऊंगा आपको हड़प्पा के लोग ट्रेड भी काफ़ी करते थे, आ, जैसे मेसोपोटामिया के लोग से काफ़ी ट्रेड किया करते थे। कैसे पता चला कि ट्रेड करते हैं? मेसोपोटामिया की कोई चीज़ यहाँ मिली हमें, जैसे कि सिल्वर गोल्ड वहाँ से इंपोर्ट करते थे, वैसे यहाँ से कुछ चीज़ हमें वहाँ मिली, तो इसका मतलब ये है कि हम लोग ट्रेड भी किया करते थे। तो डॉकयार्ड जो है दोस्तों ये लोथल में है। लोथल कहाँ है बता, बता चुका आपको, गुजरात में। यहाँ पे जो है डॉकयार्ड पाया गया है लोथल में। ग्रेनरीज दोस्तों, क्योंकि हम पता है कि हड़प्पा के लोग काफ़ी अच्छा कृषि करते थे, तो कृषि करने में दोस्तों इतनी अच्छी कृषि करते थे कि जो खाने पीने का तो यूज़ हो ही जाता था, उसके बाद जो बचा हुआ था उसको स्टोर करते थे ताकि उसको बाद में समय आने पे यूज़ कर सकें। तो जो स्टोर करते थे वो उसका वो करते थे ग्रेनरीज में। कहाँ करते थे दोस्तों? ग्रेनरीज में। दोस्तों ये कहाँ कहाँ पाया गया दोस्तों? हड़प्पा में भी ग्रेनरी पाई गई है, लोथल में भी पाई गई है और मोहनजोदाड़ो में भी पाई गई है। मोहनजोदाड़ो में दोस्तों जो, जो आपका ये है ना, जैसे आपका ये है ग्रेट बाथ, उसके वेस्ट साइड दोस्तों ग्रेनरी पाई गई है मोहनजोदाड़ो में, ध्यान रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, ये देखिए ग्रेट बाथ जो पाई, ग्रेट बाथ के वेस्टर्न साइड पे दोस्तों ग्रेनरी पाई गई है। अब दोस्तों बात करते हैं हड़प्पा सिविलाइजेशन में कृषि। दोस्तों जो यहाँ पे जो हड़प्पा के लोग कृषि भी करते थे और कैटल रियरिंग भी करते थे, जिसको बोलते हैं पेस्टोरलिज्म, मतलब कि हम लोग जो है पालतू जानवरों का पालन भी करते थे। लेकिन हमें कोई एग्रीकल्चर के कोई औजार नहीं मिले हैं कि कैसे हम लोग कृषि करते थे। लेकिन हमने देखा है जो कालीबंगा की जो साइट है वहाँ पे कुछ प्लफ मार्क्स मिले हैं, मतलब कि जब आप खुदाई करते हैं, जब जब कृषि करने से पहले जब फावड़े से खुदाई करते हैं ना, तो उसके मार्क्स मिले हैं कालीबंगा पे। लोथल और रंगपुर में दोस्तों evidence of rice in pottery, मतलब कि जो पॉटरी था जिसमें हम लोग अनाज रखते थे, तो वहाँ पे उसमें जो है चावल के सबूत मिले हैं। मोहनजोदड़ो में दोस्तों एक चीज़ और देखी गई, a piece of woven cloth, मतलब कि बुना हुआ कपड़ा। इसका मतलब हम लोग हड़प्पा के लोग बुन, बुनना, कपड़े को बुनना भी जानते थे। और जो क्रॉप जो इस्तेमाल हुई दोस्तों वो है cotton, wheat, barley, mustard, peas और डी डेट और सीसम। डेट जानते क्या होता है ना, खजूर। तो हम लोग कॉटन बहुत अच्छा था, कॉटन जो है यहाँ के लोग कॉटन भी इस्तेमाल करते थे, मतलब कॉटन के कपड़े पहनते थे और वूल के कपड़े भी पहनते थे। अब देखिए हड़प्पा सिविलाइजेशन में दोस्तों जो इंडस्ट्रीज़ है और कला है, देखिए हड़प्पा के लोग सारे मेटल्स जानते थे सिवाय लोहे के, लोहे को वो नहीं जानते थे उस समय। और चांदी और सिल्वर दोनों के ऑब्जेक्ट्स को, दोनों के ऑब्जेक्ट्स को यूज़ करते थे। कॉपर, कॉपर टूल्स जो है हमारे यहाँ यूज़ होते थे दोस्तों, कॉपर टूल्स जो है यूज़ किया करते थे। ब्रॉन्ज टूल्स भी यूज़ कर, ब्रॉन्ज भी हम लोग इस्तेमाल करते थे हड़प्पा के लोग। कैसे?
मोहनजोदाड़ो में दोस्तों एक फेमस डांसिंग गर्ल मिली है ब्रॉन्ज की, तो इससे समझ आता है कि ब्रॉन्ज का इस्तेमाल भी उसमें लोग किया करते थे। और हड़प्पा के लोग बीड मेकिंग भी करते थे। जैसे बीड में क्या होता है, माला, माला बनाते थे। और जो बीड दोस्तों होता था वो कभी कहते हड्डियों का भी होता था और कुछ अच्छे अच्छे पत्थर भी होते थे उस समय, उसकी वो लोग माला बनाया करते थे। लोथल और छनु छनुदारों में दोस्तों बीड मेकर शॉप भी मिली है, वहाँ की दुकान भी मिली है, दुकानों के सबूत मिले हैं जहाँ पे बीड बनता था। और दोस्तों स्टेटाइट एक बेसिकली सोप स्टोन होता है जो कि बीड बनाने में इस्तेमाल होता था। बताएंगे दोस्तों अभी हड़प्पा के लोग सील भी इस्तेमाल करते थे, उसमें भी जो है स्टेटाइट जो है इस्तेमाल होता था। दोस्तों एक मोहनजोदाड़ो में दोस्तों एक बियर्डेड मैन के स्ट्रक्चर मिला है जो कि पत्थर का है, मतलब कि एक आदमी है जो कि जिसकी दाढ़ी है, अभी दिखा देंगे आपको, तो वो भी मोहनजोदाड़ो में मिला है। ये भी एक कला का पार्ट है। और Harappan Civilization में स्टोन के वेट भी मिले हैं, मतलब कि जो मापन का जो इस्तेमाल करते थे दोस्तों उस समय के लोग, तो वो पत्थरों से ही मापन किया करते थे। देखिए ये, ये दोस्तों ये मिला था मोहनजोदाड़ो में। इसमें देखिए ये इसमें इसका आधा अंक खुला हुआ है और आधे पे इसने शॉल ओढ़ी हुई है, है ना। और ये देखिए इसकी दाढ़ी वाड़ी भी है। तो ये है, ये मिला था दोस्तों स्ट्रक्चर मोहनजोदाड़ो में। और दोस्तों बात करते हैं हमें आ, मेल और फीमेल आ, के कुछ टेराकोटा के फिगर्स भी मिले हैं Harappan Civilization में, कुछ अलग अलग साइट्स पे। देखिए ये देखो टेराकोटा के फिगर्स है ना, ये भी मिले हैं। और ये माना जाता है कि जो फीमेल फिगर है वो उन, उस समय के उनके वो उसको मदर गॉडेस के नाम से पूजा करते थे उसकी फी, फिगर को। और हम आ, और कला की और बात करें तो पॉटरी मेकिंग भी हड़प्पा सिविलाइजेशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग था। देखिए पॉटरी मेकिंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट भाग था हड़प्पा पीरियड का। कई सील भी मिली हैं Harappan Civilization में, और जो सील होती थी वो स्टेटाइट्स जिसे कहते हैं साब सोप स्टोन, उससे मिलकर बन, उससे बनाते थे लोग। और सील में अलग अलग प्रकार के एनिमल थे, लेकिन हॉर्स का सबूत कहीं नहीं मिला है, लेकिन कई एनिमल्स का सबूत मिला है, लेकिन हॉर्स का सबूत नहीं मिला था सील में, ध्यान रखिएगा। मोहनजोदाड़ो में दोस्तों एक हॉर्न मेल डाइटी है, बेसिकली एक आदमी है जिसकी सींग है और उसके तीन सर हैं और वो योगा के पोर्शन में बैठा हुआ है और उसके चारों ओर एलिफेंट हैं, टाइगर है, राइनोसोरस है, बुफेलो है। कई स्कॉलर्स मानते हैं कि ये फोटो उस पशुपति की है। ओके फ्रेंड, तो ये पशुपति भगवान है, उनकी फ़ोटो है, कई स्कॉलर्स ये मानते हैं। ये देखिए दोस्तों ये है पशुपति। कई लोग मानते हैं कि पशुपति जी की फ़ोटो यहाँ पे लगी हुई है। तो देखिए चार जानवर है ना, हाथी वगैरह, राइनोसोरस वगैरह, ये बुफेलो, ये टाइगर, ठीक है, और इनके सींग है। तो ये पाया गया है दोस्तों मोहनजोदाड़ो में।
अब आखिर हड़प्पा के लोगों का धर्म क्या था? तो हड़प्पा के जो लोगों का धर्म था वो एनिमिज्म था। मतलब कि एनिमिज्म क्या होता है कि किसी भी चीज़ में ये लोग आदमी को ढूंढते थे, मतलब कि जो इनके इस्तेमाल के लिए चीज़ें होती थी उसको ये लोग आदमी समझ के या उसको उसका पर्सनिफिकेशन करके उसकी पूजा करते थे। मसलन जैसे कोई पेड़ है, ये पेड़ की पूजा करते थे तो पेड़ को भगवान मान के, मतलब आदमी मान के उसकी पूजा किया करते थे। तो इस तरह से, इस तरह से हड़प्पा के लोग पूजा किया करते थे। कई स्कॉलर्स मानते हैं कि हड़प्पा के लोग जो मेल और फीमेल ऑर्गन्स हैं उसकी भी पूजा करते थे। जैसे कि एक, एक जगह एक फ़ोटो मिली थी आ, आ, कि उसमें एक पीपल का पेड़ है और उस पीपल के पेड़ में, पीपल के पेड़ के ब्रांचेस के बीच में एक आदमी बैठ, आदमी खड़े हुए हैं जो कि न्यूड है, मतलब कि उनके ऊपर कोई कपड़ा नहीं है और उनकी सींग है और उनके बाल जो है वो उड़ रहे हैं, मतलब फ्लोइंग स्टाइल में है। तो लोग, लोगों ने माना है कि ट्री, ये लोग उसमें पीपल क्या, पीपल का जो है वो पूजा करते थे, तो पीपल को भगवान आदमी मान के, ह्यूमन मान के उसकी पूजा करते थे। उसी तरह दोस्तों ये आग की पूजा करते थे, क्योंकि एक कालीबंगा और लोथल में यज्ञ के, यज्ञ के सबूत मिले हैं, तो इसका मतलब यह हुआ कि आग की पूजा भी करते थे। दोस्तों जो डेड बॉडीज होती थी ना, मर, जैसे कोई मरता था तो जब कोई मरता था तो उसके अंदर ये लोग मतलब जो उसके सामान होते थे, जैसे चूड़ियाँ हो गई, मिरर हो गया, और उससे जो भी माला पहनता था वो सब डाल देते थे। तो ये मानते थे, इसका मतलब ये हुआ कि ये सब ये मानते थे कि आ, मरने के बाद आदमी दोबारा ज़िंदा होता है, ताकि वो दोबारा जब आएगा तो इन सब चीज़ों को साथ लेके आएगा। दोस्तों लोथल में जो है एक ये जब खुदाई हुई तो उसमें जो क्या कब्र थी उसमें मेल और फीमेल दोनों की सबूत मिले। तो माना जाता है लो, लोथल में जो है दोनों मेल और फीमेल को साथ में जो है दफनाया करते थे। और कालीबंगा में सिंबॉलिक ब्यूरल का जो है सबूत मिले हैं, मतलब कि वहाँ पे एक पॉट में जो है रखते थे ताकि वहाँ सिंबल रहे कि यहाँ पे कौन था। तो अलग-अलग जगह की जो है, जो Harappan Civilization में जो अलग-अलग साइट्स हैं वहाँ पे अलग-अलग साइट्स में अलग-अलग तरीके के जो है सबूत मिले गए हैं। दोस्तों ये सब फीचर्स आप ध्यान फीचर्स आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऑप्शन में ये सब फीचर लिखे रहेंगे तो आपको ध्यान रहेगा। अब बात करते हैं Harappan Civilization की स्क्रिप्ट की, आखिर वो लिखते क्या थे। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि हड़प्पा के लोग पढ़े लिखे थे, क्योंकि वहाँ पे स्क्रिप्ट मिली है हम लोग को, और उस स्क्रिप्ट में लगभग 400 साइन है और वो right to left, right to left लिखा, लिखा करते थे इस तरीके से, सॉरी इस तरीके से राइट टू लेफ्ट वो लिखा करते थे जैसे उर्दू लिखी जाती है। और कुछ स्कॉलर्स मानते हैं ये ब्राहुई लैंग्वेज बोलते हैं। ब्राहुई क्या है, बलूचिस्तान की लैंग्वेज है, तो कई लोग मानते थे ये ब्राहुई लैंग्वेज बोलते थे, लेकिन अभी तक इनकी स्क्रिप्ट को हम लोग समझ नहीं पाए हैं। Harappa Civilization की सोसाइटी कैसी थी दोस्तों, तो ध्यान रखिए सोसाइटी में ये मैट्रियार्कल सोसाइटी थी, मतलब कि जो हेड ऑफ फैमिली था वो एक फीमेल हुआ करती थी। और हड़प्पा की सोसाइटी में तो प्रीस्ट भी थे, मतलब पुजारी भी थे, वॉरियर मतलब लड़ाई जो लड़ाई करते थे वो भी थे, किसान भी थे, ट्रेडर्स भी थे, कलाकार भी थे। और हड़प्पा की सोसाइटी में दोस्तों अमीर भी थे, गरीब भी थे। जैसे बता था ना मैं आपको, जो टाउन था उसमें बिग हाउस भी मिले थे और छोटे हाउस भी मिले थे।
वर्कमैन क्वार्टर भी मिले थे, जैसे कि जो ग्रेनरी है ना, ग्रेनरी जहाँ पे ग्रेन्स को स्टोर करते थे अनाज को, वहाँ पे छोटे छोटे क्वार्टर मिले थे। इसका मतलब यह है वहाँ पे वर्क, वहाँ पे लोग रहते होंगे जो काम करते होंगे, छोटे लोग। और मैंने आपको बताया था ना कि ये लोग कपड़े के जो है बुनना या सिलना जानते थे। ओके फ्रेंड्स, और कॉटन और वूल दोनों क्लॉथ का ये लोग इस्तेमाल करते थे। और ये लोग अपने आप को काफ़ी डेकोरेट करते थे, मतलब कि काफ़ी कपड़े अच्छे पहनना, चूड़ियाँ पहनना, बीड़ बीड़ पहनना, मतलब माला पहनना, अपने बालों को सजाना, ये सब इनके जो है, इनका जो है इम्पोर्टेंट फीचर था। ओके फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों कुछ नॉन Harappan Civilization भी है, जो मतलब कि नॉन Harappan Civilization मतलब ये हुआ कि जो हड़प्पा सिविलाइजेशन जिस, जिस समय थी उस समय हड़प्पा तो बहुत आगे था, लेकिन उसके अलावा इंडिया के और पार्ट में भी कुछ और कल्चर थे जहाँ पे पहले की तरह गांव के, जैसे गांव में होते हैं ना मट्टी के जो स्ट्रक्चर थे, यहाँ पे क्या है पके हुए ईंट के स्ट्रक्चर थे, वहाँ पे मट्टी के स्ट्रक्चर थे, तो, तो उसे बोलते हैं हम लोग नॉन Harappan Civilization. जैसे बानस कल्चर ये हमारा साउथ ईस्ट राजस्थान में था, कयाथा कल्चर ये चंबल मध्य प्रदेश में था, मालवा कल्चर ये वेस्टर्न मध्य प्रदेश में था, और जोरवे कल्चर ये पुणे में था। तो ये कुछ नॉन Harappan Civilization है जो कि Harappan Civilization के समय थी, लेकिन इनका जो ये विलेज के रूप में एग्जिस्ट करते थे। तो ओके फ्रेंड्स, thank you, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ओके फ्रेंड्स, thank you, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये था आपका Harappan Civilization जिसमें मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बता दिया है, और आप इसको पढ़ेंगे तो आपका कोई भी एग्जामिनेशन आराम से क्लियर हो जाएगा। Okay friends, thank you.